तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सभी लोग अच्छे होंगे। ठंड चल रही है, पढ़ाई भी आप लोगों की अच्छी हो रही है, पेपर भी नज़दीक आ रहे हैं। आशा है सभी लोग खूब मेहनत कर रहे होंगे। आज हम न्यूटन के लॉ के ऊपर बात करेंगे। न्यूटन महोदय ने गति से संबंधित कौन कौन से नियम दिए हैं उसके बारे में हम पढ़ने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। न्यूटन से पहले गैलीलियो नाम के एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने गति के नियम पर काफ़ी काम किया था, इसीलिए न्यूटन के लॉ को गैलीलियो का भी नियम बोला जाता है। ठीक है, तो न्यूटन ने जो अपना ये सिद्धांत दिया था, मोशन से संबंधित जो भी प्रिंसिपल्स दिए थे, लॉ दिए थे, इसको उन्होंने अपनी बुक प्रिंसिपिया नाम की किताब में प्रकाशित करवाया था। प्रिंसिपिया नाम की किताब याद रख लीजिएगा, कभी कभी ऑप्शनल में सीधे सीधे पूछ लेगा कि प्रिंसिपिया नाम की किताब किसने लिखी थी, तो न्यूटन ने लिखी थी। और न्यूटन ने जो ये गति का नियम दिया था, इनसे पहले गैलीलियो ने यह नियम दे दिया था। गैलीलियो ने यह नियम दे दिया था और गैलीलियो को माना जाता है कि उन्होंने ही सबसे पहले टेलीस्कोप की खोज किया था और टेलीस्कोप के जरिए उन्होंने सबसे पहले बताया कि धरती जो है वो गति करती है। आप एक किताब पढ़ेंगे वर्ल्ड फेमस ट्रायल करके, उसमें जो है गैलीलियो के ऊपर जो केस चला था कि उन्होंने गलत बोला है कि धरती घूमती है, तो एक केस चला था और उनको बाद में घर में नज़रबंद कर दिया गया, वही उनकी डेथ हो गई। आप पढ़िएगा उस किताब को कभी फुर्सत मिले तो, फिलहाल पेपर में ध्यान लगाइए। ठीक है, तो न्यूटन ने टोटल गति से संबंधित तीन नियम दिए हैं। पहला नियम जो था, जिसे फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन बोला जाता है, उसे लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोला जाता है, यानी जड़त्व का नियम बोलते हैं। जड़त्व का नियम क्या होता है? जड़त्व के नियम का मतलब होता है, जड़त्व का लिटरेरी मीनिंग होता है टू अपोज the change, परिवर्तन का विरोध करना। हमारा मन मस्तिष्क भी ऐसा होता है, कुछ नई पुरानी आदत को छोड़ना है तो नहीं छोड़ेंगे, नई आदत को अपनाना हो तो नहीं अपनाएंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा मुश्किल से चीज़ों को हम अपनाते हैं। यह प्रकृति के हर एक चीज़ में होता है, नेचर में जितनी भी चीज़ें हैं सबके अंदर यह होता है। यही जड़त्व का नियम है कि परिवर्तन का विरोध करना। तो न्यूटन सबसे पहले यही समझाते हैं फर्स्ट लॉ में कि अगर कोई वस्तु गतिशील है तो गतिशील रहेगी, कोई वस्तु अगर रेस्ट स्टेट में है यानी विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में रहेगी। यह अपनी स्थिति को तब तक नहीं बदलेगी जब तक कि इसके ऊपर कोई बाहरी बल न लगाया जाए, यानी आउटर या एक्सटर्नल फोर्स जब तक अप्लाई न किया जाए तब तक कोई भी ऑब्जेक्ट अपने स्टेट में चेंज नहीं करना चाहता है। ठीक है, चेंज इन स्टेट नहीं चाहता है, अपने स्थिति में परिवर्तन नहीं चाहता है। अगर रेस्ट मूड में है तो रेस्ट मूड में रहना चाहेगा, मोशन स्टेट में है तो मोशन स्टेट में रहना चाहेगा। ठीक है, तो स्थिति परिवर्तन का विरोध करने वाला जो कारक होता है, फैक्टर होता है, उसे हम जड़त्व या इनर्शिया बोलते हैं। ठीक है, इनर्शिया या जड़त्व बोलते हैं। इनर्शिया एक्चुअल में अगर हम कहें क्या होता है, तो inertia is the measurement of mass.
जैसे 1 kg का कोई लोहे का टुकड़ा हो, उसको हटाने के लिए आपको ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा, या एक 50 kg का एक लोहे का टुकड़ा हो उसको हटाने में ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा। निरसंदेह आपको छोटे वाले टुकड़े को हटाने में कम बल लगाना पड़ेगा, यानी कि थोड़ा सा बल लगाया वह हट गया या उसके अंदर मोशन आ गया। इसका यह मतलब है कि छोटे टुकड़ों में इनर्शिया कम था, वह अपनी स्थिति परिवर्तन का विरोध कर रहा था लेकिन उसकी औकात ही कम थी, क्या विरोध करेगा। छोटा आदमी क्या विरोध कर पाएगा बेचारा, उसके अंदर ताकत ही नहीं है, उसके अंदर इनर्शिया ही नहीं है, जड़त्व ही नहीं है कि अपने ज़मीन पे वो जड़ जमा के पड़ा रहे। कम उसके ऊपर थोड़ा सा फोर्स लगाएंगे हिल गया, बड़ा सा लोहे का टुकड़ा है उस पर थोड़ा ज़्यादा फोर्स लगाएंगे तब वह मूव करेगा। यानी कि छोटे मास पे कम इनर्शिया, बड़े मास पर ज़्यादा इनर्शिया। छोटे द्रव्यमान पर कम जड़त्व लगेगा, बड़े मास पर यानी बड़े द्रव्यमान पर ज़्यादा इनर्शिया होगा। यही कह रहा है यहाँ पे कि inertia is the measurement of mass. Mass कितना है, कितना क्वांटिटी में मास है, कितना मास है, यह उसके अंदर इनर्शिया की प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड करेगा। बड़ा मास है तो उसके अंदर ज़्यादा इनर्शिया की प्रॉपर्टीज होगी, उसको हटाने के लिए ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा। तो फर्स्ट लॉ जो होता है न्यूटन का, जड़त्व की भी व्याख्या करता है और साथ ही साथ बल की भी व्याख्या करता है। इसमें इसने साफ साफ कह दिया कि वस्तु गतिशील है तो गतिशील रहेगी, स्थिर है तो स्थिर रहेगी, जब तक उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। बाहरी बल का मतलब कि बल वह फैक्टर है जो किसी वस्तु की स्थिति का परिवर्तन कर दे या स्थिति के परिवर्तन का प्रयास करे। यानी कि बल वह आउटर फैक्टर है, एक्सटर्नल फैक्टर है जो किसी वस्तु के साइज, शेप और पोजीशन में चेंज लाने का कोशिश करे। तो बल को परिभाषित किस नियम से किया गया है? न्यूटन के फर्स्ट नियम से ही यह बल की परिभाषा मिलती है। साथ ही साथ न्यूटन के फर्स्ट नियम से हमको इनर्शिया की परिभाषा मिलती है। न्यूटन के जो ये लॉ है, लॉ ऑफ मोशन है, बेसिकली इन्हें गैलीलियो का भी नियम कहा जाता है। यहाँ से इतने सारे वन लाइनर या ऑप्शनल क्वेश्चन बन जाएंगे। इनर्शिया का मतलब होता है वस्तु स्थिति परिवर्तन का विरोध करती है, वस्तु के इसी गुण को इनर्शिया या जड़त्व कहते हैं। इसके कुछ उपयोग होते हैं दैनिक जीवन में, कुछ इसके एग्जाम्पल होते हैं। जैसे आप ट्रेन में बैठे हो, ट्रेन चल दे तो अचानक अगर ट्रेन चलेगी, ट्रेन रुकी थी, आप भी रुके थे, दोनों लोग रेस्ट मूड में थे। जैसे ही ट्रेन चलेगी, ट्रेन तो चल दी लेकिन आपका शरीर रेस्ट में रहना चाहेगा, क्योंकि हमारे अंदर यह टेंडेंसी है, वस्तु के अंदर यह टेंडेंसी है कि वह अपने जड़त्व के गुण को दर्शाएगी, स्थिति परिवर्तन का विरोध करेगी। ट्रेन चल दी लेकिन हम ट्रेन के अंदर थे, हम स्थिर रहना चाह रहे थे। नतीजा क्या होगा, जैसे ही ट्रेन आगे बढ़ेगी हमारा सर पीछे, ट्रेन के पीछे के जो पीछे हमारा पीछे की तरफ जाएगा, ठीक है, चेयर पे पीछे की तरफ हमारा सर जाएगा। इसी के साथ अगर ट्रेन अचानक रुक जाए या बस अचानक रुक जाए, कार अचानक रुक जाए, तो हम आगे की तरफ झुक जाते हैं। हम पुष्पा नहीं है, हमें झुकना पड़ जाता है क्योंकि हम जड़त्व के नियम को फॉलो करते हैं। पुष्पा इस जड़त्व के नियम को नहीं फॉलो करता है, वो नहीं झुकेगा, ठीक है। तो यात्री आगे की तरफ झुक जाते हैं क्योंकि जब बस तेजी से जा रही होती है तो यात्री जो बैठा होता है उसका भी शरीर बस के स्पीड के साथ ही मूव कर रहा है। जिस स्पीड से या जिस वेलोसिटी से या जिस वेग से बस जा रही है उसी वेलोसिटी से यात्री भी जा रहा है। बस अचानक रुकेगी तो बस जो है वह रेस्ट मोड में चली जाएगी, लेकिन यात्री का बॉडी जो है वह उसी स्पीड से जाना चाहेगा। तो जो हिस्सा शरीर पे हम बैठे होते हैं तो हमारे पैर वगैरह बस के साथ अटैच होते हैं तो वहाँ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन हमारे पीठ और हमारा सर वाला हिस्सा जो होता है, धड़ वाला हिस्सा होता है, वह बस के साथ एडजॉइन नहीं होता है, इस वजह से वह आगे की तरफ चला जाता है। यहाँ पे भी जड़त्व का नियम लगता है। इसके अलावा कुछ कुछ सुपरमैन टाइप के होते हैं, वह बस में या ट्रेन में तभी चढ़ेंगे जब ट्रेन चल देगी, या ट्रेन रुकने का इंतजार नहीं करेंगे, पहले ही कूद कर उतर जाते हैं। तो आप देखे होंगे रेलवे स्टेशन पे आमतौर पर कुछ जाबाज होते हैं सुपरमैन टाइप के क्रिस, वो तुरंत ट्रेन रुकेगी नहीं उसके पहले ही उतर के वो प्लेटफॉर्म पे दौड़ना शुरू कर देते हैं। तो चलती हुई ट्रेन से उतरते हैं, तो जब वो ट्रेन से उतरते हैं तो पैसेंजर की स्पीड और ट्रेन की स्पीड दोनों की स्पीड बराबर होती है, और उतरते हुए अचानक वह जीरो पे अपने पैरों को, अपनी स्पीड को जीरो नहीं कर सकते, उन्हें थोड़ा सा कुछ कदम दौड़ना पड़ता है, फिर वो अपनी स्पीड को कम करके आराम से वॉक करने लगते हैं। तो यह भी जड़त्व का नियम है। पेड़ की शाखाओं को अगर तेजी से हिलाया जाए, पेड़ की डाली को अगर तेजी से हिलाया जाए तो फल उस पे से गिर जाते हैं। इसमें क्या होता है, पेड़ के डाली को हिलाते हैं लेकिन फल जो है वह स्थिर रहना चाहता है। वो कहता है हम स्थिर थे, हमें स्थिर रहने दो, हमें ना छेड़ो, हमें ना जगाओ। जैसे कुछ लोग होते हैं जो सुबह सोते हैं तो मम्मी भी जगाती हैं, पापा जगाते हैं तो कहते हैं नहीं हमको रहने दो, सोने दो, मत जगाओ, हम जड़त्व का नियम फॉलो कर रहे हैं। वैसे यह फल भी होते हैं, कहते हैं हमको मत छेड़ो, तुम डाल हिलाओ, हमें मत छेड़ो। नतीजा क्या होगा, जब डाल को हिलाया जाएगा, फल ये रहा, डाल को हिलाया जाएगा, ये सब कुछ हिलेगा लेकिन फल जो है स्थिर रहना चाहेगा, तो यहाँ पे जो है इनके ऊपर फोर्स पड़ेगा और यहाँ से फल टूट के गिर जाएगा। तो डाल के हिलाने पर फल टूट जाते हैं क्योंकि फल स्थिर रहना चाहती हैं और शाखाएं जो है हिलना चाह रही हैं। नतीजा इनके बीच में झगड़ा हो जाता है। क्रय यहाँ पे जो होता है एक फोर्स काम करता है जिससे डंठल से फल अलग हो जाते हैं। यह हो गया पहला नियम। दूसरा नियम जो है वह संवेग का नियम है। संवेग का नियम क्या है, इसमें संवेग मतलब आप समझिए कि संवेग मतलब होता है जब कोई वस्तु v velocity से मोशन कर रही हो और उसका मास जो m हो, तो इनका संवेग जिसे हम p बोलते हैं यानी मोमेंटम बोलते हैं, तो मोमेंटम जो होता है m into we के बराबर होगा, m into we के बराबर होगा। यानी कि किसी भी ऑब्जेक्ट के किसी भी ऑब्जेक्ट के वेलोसिटी और उसके मास का जो प्रोड्यूस होता है वही उसका संवेग होता है, यानी किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग का गुणनफल ही उसका संवेग या मोमेंटम कहलाता है। ठीक है, उसका मोमेंटम कहलाता है। तो न्यूटन कहते हैं कि किसी वस्तु पे अगर कोई बल, कोई वस्तु अगर गति कर रही है तो उसके अंदर मोमेंटम है, वस्तु है तो मास भी है और उसके अंदर वेग भी है, वेलोसिटी भी है, तो उसके अंदर मोमेंटम है। तो जब हम कोई बल उस पर लगाएंगे तो उसके मोमेंटम को ही चेंज करेंगे, क्योंकि उसके अंदर वस्तु अगर मोशन कर रही है तो उसके अंदर m द्रव्यमान तो है ही है, साथ ही साथ उसके अंदर v भी है, तो यानी उसके अंदर मोमेंटम है, संवेग है। तो जब हम रोकेंगे, बल लगाएंगे तो संवेग का विरोध करेंगे, एक्चुअल में संवेग के खिलाफ या संवेग के सपोर्ट में काम करेंगे। कोई जा रहा है उसको हम धक्का दे देंगे तो और तेज जाएगा, कोई आ रहा है तो हम उसे रोकेंगे तो वह रुक जाएगा। यह संवेग परिवर्तन उसके शरीर में, उसकी बॉडी में या ऑब्जेक्ट में जो भी है, उसके बॉडी में मास है, वो आ रहा है तो संवेग है उसके अंदर, हमने बल लगाकर रोकने की कोशिश किया। यही बात न्यूटन यहाँ पे कहते हैं कि संवेग परिवर्तन की दर उस पे लगे बल के अनुक्रमानुपाती होती है। The change rate of momentum is proportional to the applied force. ठीक है, कोई वस्तु गतिशील है, उसमें संवेग है, संवेग में परिवर्तन करना चाहेंगे तो उसमें बल लगाना पड़ेगा और लगाए गए बल के अनुक्रमानुपाती यानी प्रोपोर्शनल होता है, यानी संवेग परिवर्तन की दर जो होती है उस पर लगाए गए बल के प्रोपोर्शनल होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। और ये जो परिवर्तन होता है, ये परिवर्तन होता है उसकी दिशा जो होगी वह लगाए गए बल की दिशा होगी, जिधर बल लगाएंगे उधर ही उसकी दिशा में परिवर्तन होगा। यानी बल अगर हम पूरब की तरफ लगाएंगे तो कोई गाड़ी अगर धक्का लगाएंगे तो आगे की तरफ लगाएंगे तो आगे की ही तरफ जाएगी, ऐसा नहीं कि बल इधर लगा रहे हैं वस्तु पीछे ही आ रही है, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, चलिए, या जब संवेग बहुत ज़्यादा हो, लगाए गए बल की कोई स्टेटस ही ना हो, फिर भी जो परिवर्तन होगा वह होगा। ठीक है, कोई चीज़ बहुत तेज आ रही है, आप रोकने की कोशिश करेंगे तो उसकी गति को तो कम करेंगे ना, तब भी उसी डायरेक्शन में माना जाएगा। ठीक है, तो F proportional to P by T, F proportional P by T होता है। ठीक है, P by T की बात करेंगे। अब देखिए, जैसे यहाँ पे है कोई खिलाड़ी है, गेंद आ रही है, गेंद को पकड़ता है तो पीछे ले जाता है, गेंद को ऐसे पकड़ेगा पीछे लेकर जाएगा। क्यों लेके जाएगा? पकड़ने के बाद उसके हाथ पे गेंद से चोट लगेगी, यह बल जो है वो गेंद आके जब उसके हाथ पे टकराएगी तो चोट लगेगी। तो ये बल कब कम हो जाएगा? जब हम टी को बढ़ा देंगे। तो गेंद को पकड़ के पीछे ले जाएगा तो टी जो है बढ़ जाएगा, टाइम बढ़ जाएगा, तो यह बल कम हो जाएगा, तो हाथ पे कम चोट लगती है। इसी वजह से खिलाड़ी जब गेंद को पकड़ते हैं तो हाथ पीछे की तरफ ले जाते हैं। जब भी आप क्रिकेट में देखेंगे कैच पकड़ेगा तो हाथ पीछे की तरफ ले जाएगा, क्योंकि वो चाहता है कि उसके हाथ पे कम से कम फोर्स पड़े, कम से कम बल लगे, तो इसके लिए वह टी को बढ़ा देता है, टाइम पीरियड बढ़ा देता है। टी ज़्यादा हो जाएगा, डिनोमिनेटर ज़्यादा, और वैल्यू कम हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह <coughs> वाहनों में जो होते हैं स्प्रिंग लगे होते हैं, सॉकर लगे होते हैं। जब गड्ढा हो, उबड़ खाबड़ रास्ता हो, झटके लगेंगे तो झटके पैसेंजर तक आने से पहले स्प्रिंग या सॉकर से होकर गुजरेंगे। सॉकर जो होता है वहाँ पे स्प्रिंग या सॉकर जो होता है यही टाइम बढ़ा देगा। जब टाइम बढ़ जाएगा तो पैसेंजर को जो झटके महसूस हो जाएंगे होंगे वह कम हो जाएंगे, कम महसूस होगा। इसके अलावा मान लेते हैं 100 मीटर प्रति सेकेंड की रफ्तार से एक किलो की गोली आ रही हो, गेंद आ रही हो, और एक गेंद जो है वो 20 ग्राम की हो, 100 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से दोनों आ रही हैं, किस गेंद को पकड़ना आसान है? हल्की गेंद को पकड़ना आसान है। हल्की गेंद मतलब P is equal to MV, यहाँ पे हम MV भी लिख सकते हैं P की जगह, ठीक है, P की जगह हम MV भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो जब जिसका द्रव्यमान कम होगा उसको पकड़ना आसान होगा, वह हमारे हाथ पे कम चोट लगाएगी। तो यह हो गया दूसरा नियम न्यूटन का, ठीक है। तीसरे नियम पे आते हैं। तीसरे नियम को तो बच्चा भी जानता है, आप भी जानते हैं, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। कभी आपसे किसी से झगड़ा हो, कोई आपको एक थप्पड़ मार दे तो आप उसे चार थप्पड़ मार देते हैं, यहाँ प्रतिक्रिया तो मल्टीप्लाई हो जाती है, ये तो आप बचपन में ही सीखे होंगे। न्यूटन का क्रिया प्रतिक्रिया नियम यही बोलता है कि, मारपीट सिखा रहे हैं आप लोगों को, न्यूटन का क्रिया प्रतिक्रिया नियम यही बोलता है कि every action has equal and opposite reaction, ठीक है। तो यहाँ पे यह कहता है कि जब कोई ऑब्जेक्ट दूसरी ऑब्जेक्ट पर कोई फोर्स अप्लाई करता है तो दूसरा ऑब्जेक्ट भी पहले ऑब्जेक्ट पर इक्वल लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में उतना ही फोर्स अप्लाई करता है। यानी हर एक एक्शन का एक रिएक्शन होता है। जितना बल तेजी से हम दीवार पे मुक्का मारेंगे उतने ही बल से दीवार भी हमारे हाथ पर चोट करेगी। इसी वजह से पत्थर लगने पर हमारे पैरों में चोट लग जाती है। जा रहे हैं रोड पे, पत्थर को मार दिए, ठीक है, सोचे थे डब्बा होगा लेकिन मार दिए पत्थर पे, चोट हमें लग गई, प्रतिक्रिया बल की वजह से हुआ, ठीक है। तो हर एक चीज़ जो होती है, हर एक बल का एक अपोजिट डायरेक्शन में इक्वल ही रिएक्शन होता है। यही न्यूटन का दूसरा नियम है। जैसे जेट इंजन होते हैं, जेट इंजन कुछ इस शेप में होते हैं, ठीक है। यहाँ बाहर से हवा को यह इंजन खींचता है और पीछे से एग्जॉस्ट करता है, जिससे जेट इंजन को गति मिलती है। रॉकेट होता है, रॉकेट नीचे जो होता है थ्रस्ट पैदा करता है, एग्जॉस्ट करता है गैसेस और धुएं को, जिससे इससे थ्रस्ट मिलता है और रॉकेट जो है ऊपर की तरफ जाता है। बंदूक से जब गोली निकलती है बाहर की तरफ, लेकिन वो पीछे झटका देती है। हमें अपना भार महसूस होता है, ठीक है, धरती हमको अपनी तरफ खींचती है तो हम भी उसकी प्रतिक्रिया में एक बल लगाते हैं, वही हमारा वेट होता है, भार होता है। इसके अलावा जैसे एक नाव है, नाव पे आकर हम नाव से आ गए, नदी के किनारे रुके और नाव से कूद कर किनारे पर जाएंगे तो नाव जो है पीछे की तरफ जाएगी। नाव को चलाने के लिए हम चप्पू चलाते हैं, ठीक है, चप्पू चलाते हैं। तो यह भी एक क्रिया प्रतिक्रिया के एग्जाम्पल हो गए। तो ओवरऑल न्यूटन के सारे के सारे तीनों नियम है, इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इनमें से जो एग्जाम्पल है यही पूछेगा कि इसमें से कौन से न्यूटन के नियम को सपोर्ट करते हैं। खिलाड़ी जब कैच पकड़ता है तो हाथ पीछे ले जाता है, यह न्यूटन का कौन सा नियम कहता है।
जेट इंजन की गति हो गई, राकेट की गति, राकेट का उड़ना हो गया, राकेट का उड़ना, राकेट का गति ही लिख लीजिए, ठीक है, कोई बात नहीं है। बंदूक से गोली का निकलना, हमें अपना भार महसूस होना, नाव का पीछे की तरफ जाना, किसका एग्जाम्पल है? क्रिया प्रतिक्रिया का एग्जाम्पल है। चलती हुई बस से जब कोई यात्री उतरता है तो आगे दौड़ने लगता है, यह न्यूटन के किस नियम को फॉलो करता है? पहले नियम को फॉलो करता है। ऐसे करके आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाएंगे। आज के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you.